Hello friends and welcome to VFX vibe once again. So आज का वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज हम देखने वाले हैं nuke में zdefocus किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज के वीडियो यही होने वाला है, nuke में zdefocus. So without any delay let's get started. Okay, before starting anything I would like to thanks मेरे जितने भी मेंबरशिप जिन्होंने ली हैं उनको मैं thanks बोलना चाहूँगा। उनमें हैं Ankita, Alberto and Gaurav. I would like to request Ankita कि प्लीज़ मेरे को आप इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट करें, uh, क्योंकि आपने जो मेंबरशिप का uh, लिया है, जो आपने मेंबरशिप ली है, उसमें मुझे आपको कुछ फाइल्स भेजने हैं, रॉ फाइल्स भेजने हैं, जैसे मैंने ऑलरेडी मेंबरशिप में मेंशन करके रखा हुआ है, जो भी यूज्ड फाइल होंगे मुझे आपको भेजना है। तो प्लीज़ अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो मुझे कांटेक्ट करें इंस्टाग्राम पे, डेफिनेटली मैं आपको फाइल्स भेजूंगा। Let's jump to today's topic. जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, बहुत एक बेसिक सेटअप मैंने यहाँ पे बनाया, रेंडर किया हुआ है माया से। आ, बीच में एक बुद्धा की मूर्ति है, आ, भगवान बुद्ध की, और ग्रास आ, है नॉर्मल। मैंने एक ग्रास वगैरह सब माया में बनाया है एक्सचेंज से, बहुत ही सिंपल ग्रास है। और ये मूर्ति मैंने डाउनलोड करी हुई है वेबसाइट से, जिसका मैं Download Link आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। इसमें अगर आपको मैं दिखाऊं तो मेरे पास अल्फा अवेलेबल है, मेरे पास zdepth अवेलेबल है, बहुत ही अच्छे तरीके से मेरे को डेप्थ अवेलेबल है यहाँ पे, एंड साथ के साथ मेरे को स्पेकुलर अवेलेबल है। Might be I am not going to use specular. So let's start how we can tweak our settings for zdefocus. So before doing anything, what I want to do, I want to add this background ताकि इसके पीछे कुछ दिखे, कुछ अभी अजीब सा ही लग रहा है। So what I did, मेरे पास एक 4K की इमेज थी, 360 पैनारोमा। सो उसको मैंने एक स्फेयर पे डाला, स्केल किया, नॉर्मल ऐसा देखो आप, स्फेयर पे डाला, सिंस इस 360 पैनारोमा तो मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। एंड सेम कैमरा, जो कैमरा मैंने इसको रेंडर करने में यूज़ किया हुआ है, उससे मैंने रेंडर आउट कर लिया, and this is what I have. एक बैकग्राउंड मेरे को मिल गया, although it's static but I did that. और इसको मैं मर्ज कर देता हूँ बी ए, सिंपल। ये एक सेटअप बना दिया मैंने। अभी प्रॉब्लम क्या हो रही है, okay so problem is this, क्योंकि ये आपका रेंडर है 19201080 और ये प्रोजेक्ट सेट मैंने नहीं किया हुआ है, तो I have to do project setting. तो क्या होगा, ऑटोमेटिकली ये मैच हो जाएगा, right. So let me do that, let me make some space. Okay, what I am going to do, I am going to shuffle my depth. यहां से डेप्थ शफल करते हैं, depth, right. Depth shuffle करने के बाद अभी देखो कि बहुत बहुत ही वैल्यूज़ बहुत एक्सट्रीम लेवल की हैं। जैसे यहाँ पे नाइन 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 देखोगे, यहाँ पे कुछ वैल्यू अलग है, फाइव दिख रही है, यहाँ पे कुछ अलग वैल्यूज़ है। तो इसको न्यूट्रलाइज करने के लिए what I prefer, मैं ग्रेड node लेता हूँ और ग्रेड node में what I am going to do, grade node में यहाँ ब्लैक पॉइंट और व्हाइट पॉइंट में एडजस्ट करता हूँ। तो जो ब्लैक पॉइंट है I am going to adjust, जो भी फ्रंटल पार्ट है वो मैं एडजस्ट करता हूँ, माइट बी राइट, और इसको डिसेबल करता हूँ और ये जो है वो मैं कुछ इधर एडजस्ट करता हूँ। सो, आप देखो एक बहुत अच्छे तरीके से मेरे को यहाँ पे डेप्थ जनरेट हो गई। आप चाहें तो ऐसा भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं प्रीफर करता हूँ कि इस तरीके से यूज़ करना ताकि आपको डेप्थ एक प्रॉपर मिलने लगे। अगर आपको अभी भी लगता है कि नहीं थोड़ी और ट्विकिंग करने की ज़रूरत है तो what we can do, we can go and we can gain down थोड़ा सा करते हैं, माइट भी मैं इतना यूज़ करना चाहता हूँ, राइट। सो ये करने के बाद what I am going to do, I am going to take a node called copy node, और कॉपी node में मैं सिंपल, बहुत ही सिंपल तरीके से मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और मैं बोलता हूँ कि जो रेड चैनल है उसको आप कॉपी कर दीजिए डेप्थ चैनल में, सिंपल, राइट। तो मैंने क्या किया, यहाँ से शफल किया डेप्थ, जो कि आपका यहाँ पे रॉ डेटा था डेप्थ का, फिर अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग मैंने इसको चेंज किया और फिर मैंने इसको कॉपी कर लिया simple. Now I can go and I can take a node called Z defocus. Z defocus node लेते हैं और जेड defocus को कनेक्ट करते हैं। जेड defocus ऑलरेडी मैं बहुत बार डिस्कस कर चुका हूं, बट एक बार फिर से बताता हूं। जेड defocus में फोकल पॉइंट वो पॉइंट होता है जहां पे आप अपने मेन कैरेक्टर को फोकस में करना चाहते हैं, right. And I am doing one more thing, rather than using Z defocus here, ये बैकग्राउंड के ऊपर यूज करता हूं मैं, ताकि बैकग्राउंड भी मेरे साथ के साथ defocus हो जाए। सो, जैसे ही फोकल पॉइंट मैंने यहाँ पे दिया, कुछ चीजें ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो गई। तो let's dive deep into Z defocus. सबसे पहले हमें एक फोकल प्लेन सेट करने की जरूरत पड़ती है। बेसिकली फोकल प्लेन क्या होता है, जिस प्लेन पे या जिस एरिया में आपको फोकस रह, रहना है वो प्लेन आप डिसाइड करते हैं। तो ऑटोमेटिकली क्या होता है, उसके पीछे का प्लेन और उसके आगे का प्लेन दोनों defocus हो जाएगा और वो पर्टिकुलर एरिया या प्लेन आपका फोकस में रहेगा। तो लेट्स गो टू आउटपुट और यहाँ पे हम करते हैं फोकल प्लेन सेटअप। ऑटोमेटिकली यहाँ पे कुछ चीज़ें दिख रही हैं मेरे को, मैं डिटेल में समझाता हूँ क्या है ये। So just click over here जहाँ पे आपको फोकल रखना है और I am going to adjust my depth of field, right. तो इसको थोड़ा एडजस्ट करते हैं एंड थोड़ा सा फोकल प्लेन हम एडजस्ट करने की कोशिश कर, ओके, तो थोड़ा सा फोकल प्लेन एडजस्ट करने के बाद यहाँ पे जैसे देखेंगे फोकल प्लेन सेट करने के बाद मैंने थोड़ा फोकल प्लेन पे काम किया और थोड़ा सा डेप्थ ऑफ फील्ड पे काम किया। नाउ आपको यहाँ पे तीन कलर्स मिल रहे हैं। यहाँ पे तीन कलर्स क्या हैं, जो ग्रीन एरिया होगा वो फोकस में होगा, जो रेड एरिया होगा वो defocus में होगा, और जो ब्लू एरिया है वो रेड से कम defocus होगा बट ग्रीन से ज़्यादा defocus होगा। ग्रीन तो फोकस में रहेगा और ये थोड़ा सा defocus होगा और ये पूरा defocus होगा। ये कलर का मतलब ये है, राइट। सो और इसको मैं रीसेट करता हूँ क्योंकि मैंने थोड़ा चेंज किया था इसको। अब हम जाता हूँ रिजल्ट पे। रिजल्ट में जैसे ही जाऊंगा आप देखोगे कि यहाँ पे बहुत ही अच्छे तरीके से defocus चीज़ें होने लगी है। फोरग्राउंड थोड़ा सा और defocus, बहुत हल्का सा defocus है, बट ग्रेजुअल जैसे ही हम आगे जा रहे हैं defocus आपका बढ़ता जा रहा है। जैसा आपको लगता है कि नहीं यार थोड़ा सा हम साइज़ और ज़्यादा कर सकते हैं और ज़्यादा defocus चाहिए तो मेक it ten, तो आपका क्या होगा और defocus होगा। It totally up to you कि आप किस तरीके से इसको defocus करना चाहते हैं। एक चीज़ और चेंज करी थी मैंने जो बाय डिफॉल्ट में कर देता हूँ, जो होता है डिस्क। मैं समझाऊंगा इसको क्या होता है ये। सो, सिंपल सा फंडा है, फोकल प्लेन में आप फोकल पॉइंट एडजस्ट करें और फोकस प्लेन और फोकल पॉइंट सेट करें, सॉरी फोकस प्लेन और डेप्थ ऑफ फील्ड सेट करें ताकि आपका इस तरीके का कुछ कलर इंफॉर्मेशन मिलने लगे। Green will be in focus, red will be totally defocus and blue will be थोड़ा सा defocus. So that's the funda. ये करने के बाद अब इसमें मैंने थोड़ी सी चीज़ें चेंज करी थी। इसमें फिल्टर टाइप डिस्क की जगह मैंने ब्लेडेड यूज़ किया था। होता क्या है बेसिकली, जब भी अगर हम कैमरे के टर्म में बात करें तो जब भी defocus करता है कैमरा तो पीछे defocus करने का पैटर्न होता है पीछे, जिसको हम बोलते हैं कि बोके जनरेट करता है। बेसिकली बोके क्या होता है, बोके होता है कितना ज़्यादा आपका अपर्चर छोटा है, जितना ज़्यादा अपर्चर आपका छोटा होगा उतना आपका बोके ज़्यादा अच्छा बनेगा। तो इस केस में रियलिज्म के लिए हमें बोके भी जनरेट करने की ज़रूरत पड़ती है। सो, यहाँ पर जैसा ही मैंने डिस्क है बाय डिफ़ॉल्ट आपको कुछ यहाँ पे फ़र्क नहीं दिखा होगा। डिस्क की जगह मैं ब्लेडेड करता हूँ तो थोड़ा सा कुछ चेंज हुआ, बट बहुत ज़्यादा कुछ फ़र्क आपको यहाँ पे नहीं दिख रहा है, शेप्स नहीं दिख रहे हैं। सो, शेप्स के लिए मैं आपको क्या करता हूँ, मैं एक चीज़ आपको यहाँ पे करके दिखाता हूँ। I am going to take a roto node simple, और रोटो node में क्या करता हूँ basically just to make you understand, roto node में जाके मैं यहाँ से सिंपल एक इलिप्स लेता हूँ आपको समझाने के पर्पज से, और एक यहाँ पे शेप बनाता हूँ, एक अगेन ग्रेड node लेता हूँ और इसको मैं जाता हूँ इसमें कनेक्ट कर देता हूँ, सिंपल। और I am going to make bit brighter, something like that, right. अब अगर मैं zdefocus देखता हूं तो आपको यहाँ पे बहुत ही अच्छे तरीके से शेप मिल रहा है। बेसिकली शेप क्यों नहीं जनरेट हो रही थी, क्योंकि एक, अ, ओवरऑल उसको, अ, स्पेकुलर नहीं मिल रहा था, ओवरऑल स्पेकुलर नहीं मिल रहा था, that's the reason ये बोके जनरेट नहीं हो रही थी। बट देखो बहुत ही अच्छे तरीके से आपको यहाँ पे बोके जनरेट होने लगी है। एंड ये होने के बाद, बोके जनरेट होने के बाद आप चाहें तो उसके ब्लेड्स को कंट्रोल कर सकते हैं। वॉच क्लोजली, थोड़ा सा स्पेस बनाता हूँ मैं। अगर आपको तीन चाहिए तो तीन कर सकते हो, अगर आपको चार चाहिए तो आप चार कर सकते हो। और ये शेप डिपेंडेंट होता है आपके कैमरा में शटर के कितने ब्लेड्स लगे हुए हैं, राइट। दो तीन चीज़ें और कर सकते हैं, जैसे आप गामा ये, ये ऑन कर सकते हैं, जैसे बहुत डल दिख रहा है तो थोड़ा सा आप गामा करेक्शन यूज़ कर सकते हैं, थोड़ा ब्लूम यूज़ कर सकते हैं ताकि और अच्छे से दिखे। ब्लूम को कंट्रोल भी कर सकते हैं यहाँ से। It's totally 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 up to you. आप ब्लूम भी कंट्रोल कर सकते हैं, something like that. See, so what I'm going to do now, I have, if you remember, I have my specular pass, right? So I'm going to shuffle it out, right? I'm going to shuffle it out and I'm going to shuffle my specular. जैसे यहाँ पे देख रहे हो आप, थोड़ा सा स्पेस बनाता हूँ, थोड़ा और कॉम्प अच्छा करता हूँ, बोके और अच्छे से जनरेट करता हूँ मैं, just for your information. And I'm going to take a grade node, और ग्रेड node में थोड़ा सा हम यहाँ पे गामा कम करेंगे, गेन अप करेंगे ताकि वो स्पेकुलर और पिन पॉइंटेड स्पेकुलर जनरेट हो, something like that. And I am going to merge on top of my main stream in screen mode और प्लस मोड माइट बी। तो देखो अभी क्या हुआ, छोटे छोटे स्पेक जनरेट होने लगे। नाउ अगर अब मैं जाऊंगा तो आपको बहुत ही अच्छे तरीके से बोके बनते हुए दिखेंगे। जैसे सपोज that मैं इसको ऑफ करता हूं, just see what what's happening. See अभी क्या हुआ, स्पेक नहीं मिल रहा था तो बोके जनरेट नहीं हो रहा था, बट जैसे ही स्पेक मिलने लगा बोके आपका बहुत ही अच्छे तरीके से जनरेट होने लगा है, राइट। अगर आपको चाहिए कि नहीं आगे के स्पेक कम चाहिए थोड़े से, तो you can go and you can take a roto node, probably roto node ले सकते हैं एंड एक ग्रेड node ले सकते हैं, कम चाहिए। बहुत बार मैं बता चुका हूँ टेक्निक, uh, will be use, और थोड़ा सा इसको डाउन कर सकते हैं, सिंपल जितना आपको चाहिए उतना यूज कर सकते हैं, राइट। तो यहाँ पे देखो बहुत ही अच्छे तरीके से बोके आपको मिलने लगा है और डेप्थ ऑफ फील्ड भी बहुत अच्छे तरीके से मिलने लगी है, right. So let me show it to you.
जस्ट सी, ये without depth of field and ये with depth of field. See देखो आगे भी थोड़ा सा आपका defocus हो रहा है एंड ग्रेजुअल आपका यहाँ पे चीज़ें आती जा रही हैं। थोड़ी बहुत प्रॉब्लम यहाँ पे है, उसको हम फिक्स कर सकते हैं, not an issue, but it's merging quite beautiful. और यहाँ पे देखो बोके भी जनरेट हो रहा है। So what I am going to do, I am going to open comp file जो ऑलरेडी मैं करके रखा हूँ और बहुत सारा ब्यूटिफिकेशन किया है मैंने, सो वो आपको दिखाता हूँ मैं। So this is my final file जो मैंने किया था यहाँ पे। एंड आप देखो इसमें बहुत सारी चीज़ें करी हुई हैं, जैसे थोड़ा इधर भी बोके जनरेट हो रहा है, थोड़ा स्काई में भी कलर करेक्शन है, थोड़ा इधर भी बोके जनरेट हो रहा है। बस सिंपल कुछ नहीं किया है, जहाँ जहाँ मेरे को बोके चाहिए था मैंने यहाँ पे कलर करेक्शन थोड़ा सा कर दिया हुआ है, दो चार जगह पे कलर करेक्शन किया हुआ है। फिर यहाँ पे भी थोड़ा कलर करेक्शन करके एक पिन पॉइंट ऐसा मैंने स्पेकुलर जनरेट कर दिया है, फेक स्पेकुलर जनरेट कर दिया है कि थोड़ा कलर करेक्शन किया है, थोड़ा और कलर करेक्शन किया है, थोड़ा और कलर करेक्शन किया है, स्काई देखो थोड़ा सा स्काई और इन्हांस किया है, एंड then simple दोनों को मर्ज कर दिया है। और सिंपल तरीके से सेम स्पेकुलर भी मैंने यूज़ किया है थोड़ा, ताकि और अच्छे से बोके जनरेट हो। फिर डेप्थ कॉपी करी है मैंने, फिर defocus यूज़ किया और बहुत अच्छे तरीके से मेरे को बोके वगैरह सब जनरेट होकर मिल रहा है। देन थोड़ा सा सेम डेप्थ ऑफ फील्ड और ज़्यादा अच्छा दिखाने के लिए मैंने थोड़े से इसमें फॉगिंग यूज़ करी है। फॉगिंग बहुत सिंपल तरीके से बना है और एक थोड़ा सा यहाँ पे लाइट का एक टिंट थोड़ा सा दिया है, सिंपल सी एक हल्का सा, एंड देन थोड़ा सा vignetting, reverse vignetting, and that comp is done. So ये एक बहुत ही सिंपल और बहुत इफेक्टिव तरीका है zdefocus या जेड पास या depth pass को यूज़ करने का nuke में। उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और आप अगर चैनल पर नए हैं तो बिना सब्सक्राइब किए हुए ना जाएं। With this said, this is VFX Vibe signing off. Have a good day.